Hello and welcome students. अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और the present perfect continuous tense को समझने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखें। The present perfect continuous tense, also known as the present perfect progressive tense, shows that something started in the past and is continuing at the present time. The present perfect continuous is formed using the construction has or have been plus the present participle, मतलब root plus ing. बच्चों रूट क्या होती है? रूट होती है जड़, और लैंग्वेज में जड़ क्या होती है? वर्ब। कोई भी लैंग्वेज है, चाहे हम बोलते हैं, चाहे हम लिखते हैं, चाहे हम पढ़ते हैं, किसी भी भाषा में, इंग्लिश हो, हिंदी हो, आपकी पहाड़ी भाषा हो या संस्कृत हो, सब भी में वर्ब के बिना जो शब्द हैं ये एक शब्दों का समूह भर रह जाते हैं। वर्ब के बिना वाक्य अधूरे हैं, इसलिए इसे रूट कहा जाता है वर्ब को। The tense, इस टेंस के वाक्यों से पता चलता है कि कार्य कुछ समय से लगातार जारी है लेकिन पूर्ण नहीं हुआ है। Present Perfect Continuous Tense में हिंदी वाक्यों के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूँ, रहे हैं, हो आदि शब्द आते हैं। और इस टेंस में कार्य जारी रहने का समय दिया हुआ होता है, जबकि प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में कार्य जारी रहने का समय नहीं दिया होता। उसमें भी बच्चों रहा है, रही आता है, पर उसमें समय नहीं दिया होता है, ये फर्क होता है। एग्जाम्पल, वह दस मिनट से चाय पी रहा है। दस मिनट से क्या है बच्चों, इसमें टाइम दिया हुआ है। He has been taking tea for three hours. Number two, पिताजी सुबह से अखबार पढ़ रहे हैं। The father has been reading newspaper since morning. Number three, मैं एक साल से दिल्ली में रह रहा हूँ। I have been living in Delhi for one year. Number four, ये लड़के दस बजे से क्रिकेट खेल रहे हैं। These boys have been playing cricket since ten o'clock. Number five, इस जनवरी से वह जनवरी से इस घर में रह रहा है। He has been living in this house since January.
अब बच्चों हम एफर्मेटिव सेंटेंसेस की बात करेंगे, इसके रूल्स की। प्रत्येक सब्जेक्ट का, कौन से सब्जेक्ट? थर्ड पर्सन के साथ। थर्ड थर्ड पर्सन कौन से होते हैं बच्चों? ही, she, it और नाउन्स के name, name of the nouns के साथ हैज़ बीन लगाकर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के अंत में आईएनजी लगाते हैं। Rule number two, you, we, they, I और बहुवचन नाउन सब्जेक्ट्स के साथ have been लगाकर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगाते हैं। रूल नंबर थ्री, बच्चों इस वाले रूल, इस रूल को बड़े ध्यान से समझना। समय दिखाने के लिए फॉर या सिंस लगाते हैं। अब फॉर कहाँ लगाते हैं? निश्चित समय के लिए, पॉइंट ऑफ टाइम दिखाने के लिए सिंस लगाते हैं, जैसे since Tuesday, since 1998, since morning, since four o'clock. Number four, समय की अवधि, पीरियड ऑफ टाइम आदि के लिए फोर लगाते हैं, जैसे for two days, for three months, for five hours. अब देखो अवधि दिखा रहा है, जहाँ समय दिखा, पीरियड ऑफ टाइम और पॉइंट ऑफ टाइम दोनों अलग अलग चीज़ें हैं बच्चों। पॉइंट ऑफ टाइम में निश्चित समय दिया होता है, पीरियड ऑफ टाइम में निश्चित समय नहीं होता है। और पॉइंट ऑफ टाइम के साथ क्या लगता है? सिंस लगता है, और पीरियड ऑफ टाइम के साथ लगता है फॉर। अब इसका क्या रूल है शॉर्ट में देखो, सब्जेक्ट प्लस हैज और have plus been plus first form of verb में I N G plus object plus since और फॉर प्लस टाइम। एग्जाम्पल्स, अब इसके एग्जाम्पल्स देखते हैं। मोहन इस पुस्तक को दो घंटे से पढ़ रहा है। दो घंटे से, अब पौने दो भी हो सकते हैं इन दो घंटे में अवधि में, सवा दो भी हो सकते हैं। एक्यूरेट टाइम नहीं है ना बच्चों इसमें, तो इसलिए क्या आएगा यहाँ पर for. Mohan has been reading this book for two hours. Number two, वो जनवरी से इस घर में रह रहा है, जनवरी से। एक्यूरेट टाइम दिया हुआ है, मंथ दिया हुआ है जनवरी। He has been living in this house since January. Number three, विद्यार्थी क्लास में एक घंटे से शोर मचा रहे हैं। The students have been making a noise for one hour. मैं सुबह पाँच बजे से कपड़े धो रहा हूँ। I have been washing clothes since five in the morning. Number five, किसान चार घंटों से खेतों में काम कर रहा है। The farmer has been doing work in the field for four o'clock.
Negative sentence rule number one, इसमें हैज़ या हैव के साथ के नॉट लगाते हैं। अब क्या इसका रूल है? सब्जेक्ट प्लस हैज़ और have plus not plus been plus first form of verb में I N G plus object plus since और फॉर प्लस टाइम। एग्जाम्पल, वह जनवरी से इस मकान में नहीं रह रहा है। He has not been living in this house since January. वे नदी में दो घंटे से नहीं नहा रहे हैं। They have been bathing in the river for two hours. Number three, वह दो दिन से नहीं पढ़ रही है। She has not been reading for two days. Number four, विद्यार्थी क्लास में एक घंटे से शोर नहीं मचा रहे हैं। The students have not been making a noise for one hour. अब बच्चों हम इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस की बात करेंगे। अगर वाक्य के आरंभ में क्या हो तो हैज़ या हैव कर्ता मतलब सब्जेक्ट से पहले लगाते हैं। रूल नंबर टू, अगर वाक्यों के बीच में कब, क्यों, क्या आदि शब्द हो तो सबसे पहले इनकी अंग्रेजी, इनकी इंग्लिश मतलब कब मैंने व्हेन, क्यों होगा तो वाई, क्या होगा तो व्हाट, उसके बाद क्या लगाएंगे बच्चों, हैज़ और हैव, फिर सब्जेक्ट लगेगा। नंबर थ्री, कितना, कितने या कौन सा, मतलब how much, how many और विच के साथ उनसे संबंधित नाउन्स आते हैं, फिर बाकी इस वाक्य के बाद में आता है। रूल नंबर फोर, वाक्य के आते हुए प्रश्न सूचक चिन्ह क्वेश्चन मार्क साइन अवश्य लगाते हैं। आप कैसे लिखते हैं? हैज और have plus subject plus been plus first form of verb I N G plus object plus since और for plus time plus question mark sign. Examples, क्या वह अपने काम में तीन, क्या वह अपना काम तीन घंटे से कर रहा है? Has he been doing his work for three hours. क्या वह सुबह से सो रही है? Has she been sleeping since morning.
क्या आप दो साल से दिल्ली में रह रहे हैं? Have you been living in Delhi for two years? इस मकान में एक साल से कितने लड़के रह रहे हैं? How many boys have been living in this house for one year? तुम दो दिन से यहाँ क्या कर रहे हो? What have you been doing here for two days? वे जुलाई से अपना समय नष्ट क्यों कर रहे हैं? Why have they been wasting their time since July? तुम्हारा शाम से कौन इंतजार कर रहा है? Who has been waiting for you since the evening? शुक्रवार से टीचर कौन सी किताब पढ़ा रहे हैं? Which book has the teacher been teaching since Friday? अब रूल नंबर फाइव इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस का। इंटेरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंसेस में वाक्य इंटेरोगेटिव एफर्मेटिव सेंटेंसेस की तरह ही बनते हैं, केवल कर्ता मतलब सब्जेक्ट के बाद नॉट और लगा देते हैं। हैज और have plus subject plus not plus been plus verb में I N G plus object plus since और for plus question mark sign. Example, क्या वह दो दिन से नहीं पढ़ रहा है? Has he not been reading for two days? Number two, क्या मुझे सोमवार से बुखार नहीं आ रहा? Have I not been suffering from fever since Monday? Thank you students. I hope you like my video. Please like and subscribe my channel और लाइक this video.